And welcome back to our channel Promod Vlogs में और एक बार आप सबका स्वागत है। तो गाइस फाइनली मैं Pralahdpur से बोल रहा हूँ, अपना गांव से। और गांव का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि ये बहुत मशहूर गांव है हमारा, मतलब ठीक है। तो मैं आप सबको अभी जस्ट वो जो आ, हमारे बिहारी में बोलते हैं मोजर, ठीक है, वो आम का फूल जो देते हैं ना, एकदम बतियर बतियर वो होता है ना, वो है, ठीक है। और अभी मैं आप सबको आम दिखा रहा हूँ, ये देखिए, एकदम जूम करके दिखाता हूँ। ये, ये है आम। अभी फ़िलहाल ये आम है इतना बड़ा। अब आम बहुत ही बड़ा साइज का हो जाएगा। ये देखिए, ये, ये जो जगह में देख रहे हैं ना, ये, ये सब आम देख रहे हैं, ये बहुत बड़ा हो जाएगा। ये देखिए आम का पेड़, और ये पूरा यहाँ आम ही का खेत है, मतलब आम ही का पेड़ है। चारों तरफ आपको आम का ही पेड़ दिखाई देगा। ये आम है, अभी जस्ट बतियर है, ये बहुत आगे बहुत बढ़ेगा। और ये एगो पेड़ में कम से कम 50 से 60 कुंटल आम होता है। ये देख रहे हैं, इसमें तो बहुत बढ़िया मोजर है, इसमें 50 से 60 कुंटल आम होगा। और जड़ भी बहुत मोटा है। हम आपको जूम करके दिखाता है, मतलब जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए, बहुत हैवी आम का पेड़ है। इसमें आम भी निकलेगा। अगर आम थोड़ा टिकोला टाइप का ना, थोड़ा बड़ा साइज का हो जाएगा तो वो भी दिखाने का कोशिश करूँगा। गाइस अभी हम लोग हैं आम का बगीचा में। और यहाँ एगो भैंसी चर रही है। ये है भैंसी, ये देखिए, ठीक है। इसे हिंदी, हिंदी में भैंसी बोलते हैं, आ, अंग्रेजी में यानी कि अंग-, इंग्लिश में इसे बफेलो कहते हैं। अभी इसको काम है इसका चरने का, तो चरने दीजिए, ठीक है। हम, हम, हम आप सबको आम का बगीचा दिखाते हैं, लीची का। ये देखिए, ये पूरा फूल दिया हुआ है। ये कुछ, कुछ दिन के बाद जिसमें ये आम का टिकोला निकला था ना छोटा छोटा, वैसे इसमें भी निकलेगा। ये देखिए। तो गाइस मैं फाइनली यहाँ, आ, लीची का पेड़ में बैठा हूँ। यहाँ पेड़, पेड़ लगाना बहुत ज़रूरी है, कोई भी आम का हो लीची का हो, आपको फल भी देगा और ऑक्सीजन भी मिलेगा, और प्लस आपको जो छाया होता है ना, जैसे कि बिहार में बहुत गर्मी होता है, तो गर्मी से बचने के लिए आपको पेड़ भी लगाना है और फल भी मिलेगा आप सबको। और हाँ, यहाँ का जो मुजफ्फरपुर, ठीक है, हमारा डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरपुर पड़ता है बिहार में, तो जो मुजफ्फरपुर का लीची होता है ना गाइस, शाही लीची पूरा वर्ल्ड में फेमस है, पूरा दुनिया में, ठीक है। तो बहुत ही मीठा, उसका अलग ही स्वाद होता है। और जो उसका जो मांस, मांस बोलेंगे नहीं तो वो जो उसका जो लीची का लेयर होता है ना, बहुत ज़्यादा होता है। तो गाइस तो वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thanks for watching Promod Vlogs. जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।